राम राम कोडर्स, आज के LeetCode Contest का पहला सवाल। तो इस क्वेश्चन में क्या है कि आपके पास एक स्ट्रिंग दिया हुआ है ठीक है, जिसमें सिर्फ और सिर्फ जीरोस और वंस होने हैं। अब आपको क्या करना है, आपको बताना है कि लॉन्गेस्ट बैलेंस सबस्ट्रिंग का लेंथ क्या है, वो आपको बताना है यहाँ पर। अब बैलेंस सबस्ट्रिंग क्या है, तो एक string is called balanced if all zeros are before ones and the number of zeros is equal to the number of ones in the substring, ठीक है। तो ये अगर हो गया तो आप बोलोगे कि बैलेंस सबस्ट्रिंग है। दो कंडीशन आपके लिए क्या क्या है, एक कि सारे जीरो जो है वो सारे वन से पहले होने चाहिए, ठीक है। एंड सेकंड कंडीशन क्या है कि नंबर ऑफ जीरोस जो है that should be equal to number of ones, ठीक है, वंस। तो बस यही सिंपल सा बात है। और ये क्वेश्चन भी अगेन सिंपल सा है, इम्प्लीमेंट आप इसको किस तरीके से करते हो ये आपका इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर सबसे पहले मुझे क्या है, सबसे पहले मुझे जीरो मिला, ठीक है, जीरो मिला। तो मैं चेक करूंगा कि मुझे लगातार कितने जीरो मिल रहे हैं। तो सबसे पहले मुझे यहाँ पर जीरो मिला, तो यहाँ पर जीरो मिला एक, ठीक है, खत्म हो गया। फिर इसके बाद मैं चेक करूंगा कि मुझे लगातार कितने वंस मिल रहे हैं। मुझे लगातार फिर एक ही वन मिला, ठीक है। अब एक जीरो मिला, एक वन मिला, तो टोटल कितने लेंथ का सबस्ट्रिंग मिला मेरे को, टू लेंथ का। फिर अगेन आगे बढ़ते हैं, यहाँ तक हो गया मेरा कहानी। अब इसके आगे का चेक करते हैं। यहाँ पर मुझे एक जीरो मिला, दो जीरो मिला, तीन जीरो मिला, तो यहाँ पर मेरे को तीन जीरो मिला। फर्दर फिर आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर अगेन मेरे को तीन वन भी मिला, ठीक है। तो ये भी एक गुड सबस्ट्रिंग है। तो यहाँ पर से आ, मतलब बैलेंस सबस्ट्रिंग है, तो यहाँ पर से लॉन्गेस्ट सब एरे का लेंथ क्या है, लॉन्गेस्ट बैलेंस सबस्ट्रिंग का लेंथ क्या है, that is equal to six. फिर अगेन इस क्वेश्चन पे आते हैं, यहाँ पर मेरे को लगातार दो जीरो मिले और लगातार मेरे को यहाँ पर तीन वन मिले, तो लॉन्गेस्ट बैलेंस सबस्ट्रिंग मेरा कौन सा होगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि यहाँ पर जो भी आपका मिनिमम है ना, उसका आपको इंटू टू करना होगा। यहाँ पर आपको दो जीरो मिले हैं और तीन वन मिले हैं, तो दो वन तक ही बैलेंस हो पाएगा। उसके बाद फिर जो वन है एक्स्ट्रा वो तो एक्स्ट्रा हो जा रहा है। तो यहाँ पर आप क्या करोगे, दो जीरो और दो वन वाला जो है आपका सबस्ट्रिंग वो आपका लॉन्गेस्ट बैलेंस सबस्ट्रिंग हो जाएगा और इसका लेंथ आ जाएगा फोर, ठीक है। फिर यहाँ पर आते हैं, तो यहाँ पर तो कभी आपको जीरो मिला ही नहीं, और अगर आपको जीरो नहीं मिला तो फिर आपका जो बैलेंस्ड अनबैलेंस्ड का क्वेस्ट है वो तो अधूरा रह जाएगा। तो यहाँ पर हम लोग इसको छोड़ देंगे, ठीक है। तो बस सिंपल सा था, और मुझे उम्मीद है कि और इसमें कुछ आपको डाउट होगा नहीं। बस ये इसके बाद फिर आपका इम्प्लीमेंटेशन का क्वेश्चन बन जाता है, आप इसको इम्प्लीमेंट कैसे करते हो। और इम्प्लीमेंट करने के लिए आप देख सकते हो मैंने किस तरीके से इम्प्लीमेंट किया है। सबसे पहले मैंने आंसर एक वेरिएबल ले लिया है which will store my maximum answer. अगर मेरा करंट वैल्यू जीरो है तो ही मैं ये ऑपरेशन चेक करने वाला हूँ, क्योंकि अगर मेरा जो गुड सबस्ट्रिंग है, जो मेरा लॉन्गेस्ट बैलेंस सबस्ट्रिंग है वो कभी भी वन से तो शुरू होगा नहीं, क्योंकि उसमें जो जीरो है वो वन से पहले आने चाहिए, तो वो जीरो से ही शुरू होने वाला है। तो जब भी मुझे जीरो मिलेगा तभी मैं अपना जो सर्च है उसको चालू करूंगा, ठीक है। उसके बाद फिर मैं चेक करूंगा कंटिन्यूअस मेरे पास कितने जीरोज हैं, फिर मैं चेक करूंगा कंटिन्यूअस मेरे पास कितने वंस हैं, फिर उसके बाद मैं चेक करूंगा कि इन दोनों में से मिनिमम कितने हैं। जैसे कि अगर मान लो मेरे पास पांच जीरो आ गए लगातार, एक दो तीन चार पांच, और मेरे पास दो ही वन आए लगातार, तो ये लॉन्गेस्ट बैलेंस सबस्ट्रिंग कितना बनेगा आपका, इतना ही बनेगा ना। तो इन दोनों में से जो भी मिनिमम लेंथ हुआ, जैसे यहाँ पर जीरो लगातार पांच बार है और दो लगातार, सॉरी वन लगातार दो बार है, तो इन दोनों में से जो भी मिनिमम हुआ उसको मैं पिक करूंगा, टू हुआ और इंटू टू करके मैं यहाँ पर जो लेंथ है उसको स्टोर कर लूंगा, ठीक है। और फिर यहाँ पर मैंने माइनस माइनस आई क्यों किया, क्योंकि देखो यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ, ये जब मैं वन का सर्च कर रहा हूँ तो मैं इसको तब तक बढ़ा रहा हूँ जब तक मुझे वन मिलते जा रहा है। तो ये कब रुक जाएगा, जब मुझे जीरो मिला, ठीक है। तो यहाँ पर दिक्कत क्या है, जब जीरो मिला तो फिर तो अगला जो सर्च है वो यहीं से चालू होना चाहिए। पर यहाँ पर आप देख सकते हो कि ये जो मैंने फॉर लूप लिखा है उसमें मैंने एक अपडेट ऑपरेशन ऑलरेडी डाला हुआ है वन आई प्लस प्लस। तो यहाँ पर एक तो जीरो मिल चुका है और उसके बाद फिर ये आई जो है इस फॉर लूप के अंदर जाएगा, फिर एक बार ये और अपडेट होगा तो फिर ये नेक्स्ट एलिमेंट पे चला जाएगा। तो मैं क्या करूंगा, इसको माइनस माइनस आई कर दूंगा तो ये इस इंडेक्स से जस्ट एक पीछे वाले इंडेक्स पे आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पर अगर मान लो वन था, यहाँ पर आ जाएगा। और फिर जब नेक्स्ट ये आई प्लस प्लस होगा तो फिर ये उठ के यहाँ पर आएगा, ठीक है। तो दिस इज द थिंग. अब ये फाइनली जब भी आप पूरा का पूरा एरे का आप निकाल लोगे आंसर, तो यू रिटर्न योर आंसर, जो भी best possible longest balance substring का आंसर है, ठीक है। मुझे उम्मीद है आपको ये समझ में आ गया होगा। अगर इसके बाद भी कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन पे आ सकते हो, या फिर आप जोड़ सकते हो हमारे सोशल मीडिया पेजेस के हैंडल से, जिनका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। आज के LeetCode Contest का सेकंड क्वेश्चन, यहाँ पर क्या है ना कि आपको एक टू डी एरे दिया हुआ है, ठीक है, सॉरी एक वन डी एरे दिया हुआ है। उस वन डी एरे को आपको कन्वर्ट करना है टू डी एरे में। उसको कन्वर्ट करने के लिए आपके पास कुछ कंडीशन दिए हुए हैं, उस कंडीशन को आपको फॉलो करना है वाइल दैट कन्वर्जन, और उस कंडीशन को फॉलो करके आपको जो भी आपका टू डी एरे हो रहा है उसको आपको रिटर्न करना है। तो यहाँ पर कंडीशंस क्या है, जो टू डी एरे होगा उसमें सिर्फ और सिर्फ जो वन डी एरे आपको दिया हुआ है उसी के एलिमेंट होने चाहिए, उससे ज़्यादा नहीं होने चाहिए, उससे कम नहीं होने चाहिए, सारे के सारे वही एलिमेंट होने चाहिए। सेकंड क्या कंडीशन दिया हुआ है कि हर एक रो में आपके यूनिक एलिमेंट्स होने चाहिए, ठीक है। एंड थर्ड क्या कंडीशन दिया हुआ है कि नंबर ऑफ रोज मिनिमम होने चाहिए। मतलब एक तो आप ये भी कंडीशन कह सकते हो ना, एक वन आप फर्स्ट रो में कर दो, फिर आप थ्री सेकेंड रो में कर दो, फिर आप फोर थर्ड रो में कर दो, ठीक है, फिर आगे वाले रो में वन कर दो। तो इस तरीके से आप कर करके एक तो ये भी एक तरीका हो जाएगा, but this is not valid. उन्होंने स्पेसिफाई किया है नंबर ऑफ रोज मिनिमम होने चाहिए, मतलब कि आपको एक रो में ज्यादा से ज्यादा डिस्टिंक्ट आपको डालने की कोशिश करना है ताकि रो जो है वो मिनिमम नंबर ऑफ हो, ठीक है। तो यहाँ पर करेंगे कैसे हम लोग, सिंपल सा है। अगर आप लोग यहाँ पर देखोगे भी, हम लोग को क्या करना होगा, बस एक चीज ये पता रखना होगा कि उस रो में अभी तक हमने कितने एलिमेंट डाले हैं। अगर ये चीज हम लोग पता रख लेते हैं तो ये काम हमारा बहुत आसान हो जाएगा। जैसे कि इसके लिए हम लोग अलग अलग तरीके इस्तेमाल कर सकते हैं, हम लोग सेट इस्तेमाल कर सकते हैं। सेट इस्तेमाल करना आई थिंक बेस्ट होगा, क्योंकि इससे हम लोग को क्या पता चल जाएगा कि उस रो में आपका वो एलिमेंट है या नहीं। तो एक बार ड्राई रन करते हैं। तो सबसे पहले और सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है कि सेट यहाँ पर एक सेट नहीं होगा, हर एक रो के लिए अलग से सेट होगा। और यहाँ पर कितने आपके रो होंगे ये भी आपको पहले से पता करना होगा, तब तो आप बोलोगे कि हाँ मेरे को इतना सेट चाहिए। तो यहाँ पर ये आपको पता करने के लिए आपको ये निकालना होगा कि जो नंबर है out of all the numbers, ठीक है, नम्स एरे में जितने भी नंबर्स हैं उसमें से हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी वाला नंबर कितना है। इसमें हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी वाला नंबर वन है और उसकी फ्रीक्वेंसी क्या है, थ्री। तो यहाँ पर एटलीस्ट आपको तीन रो तो चाहिए, क्योंकि फर्स्ट वाले रो में एक वन आप डाल दोगे, सेकंड वाले रो में एक वन आप डाल दोगे और थर्ड वाले रो में आपको एक वन और डालना होगा। तो जो भी आपका हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी का नंबर है ना, वही आपका होगा नंबर ऑफ रो, क्योंकि आपको एटलीस्ट इतने डिस्टिंक्ट रो तो चाहिए, इतने ये जो रिपीट हुआ है उन सभी को अलग अलग रो में डालने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर आपको तीन सेट चाहिए होगा, ठीक है। तो वेक्टर ऑफ सेट्स आप बना लो। अब यहाँ पर सबसे पहले आप आए वन पे, तो वन के लिए आपने चेक किया फर्स्ट रो वाले सेट में क्या ये वन प्रेजेंट है इस सेट में, नहीं, तो वन वाले में, वन वाले सेट में आप इसको डाल दो। एट द सेम टाइम आप फर्स्ट रो में जो वेक्टर आपका है, मतलब जो टू डी एरे आपका है, उसमें आप वन डाल दो। फिर आप थ्री पे आ जाओ, थ्री क्या फर्स्ट रो वाले सेट में है, नहीं, तो इसमें यहाँ पर थ्री डाल दो और इस रो में भी आप थ्री डाल दो। देन अगेन आप आ जाओ फोर पे, क्या फोर इसमें है सेट में, नहीं, तो यहाँ पर इस सेट में डाल दो, इस रो में डाल दो। फिर आगे बढ़ो वन, तो वन क्या इस रो में है, हाँ इस रो में तो है। फिर आगे बढ़ते हैं, सेकेंड रो में आते हैं। सेकेंड रो में क्या है, सेकेंड रो में है ये वन, नहीं, तो सेकेंड रो में इंसर्ट करो सेट में और यहाँ पर भी इंसर्ट कर दो वन। फिर फर्दर आगे बढ़ते हैं टू, तो टू क्या फर्स्ट रो में है। सबसे पहले हम लोग काम सर्च करना फर्स्ट रो से ही चालू करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखते हैं क्या फर्स्ट रो में आपका टू प्रेजेंट है, नहीं प्रेजेंट है, तो टू यहाँ पर ऐड कर दो और फिर टू यहाँ पर भी ऐड कर दो अपने जो आंसर आप बना रहे हो। फिर आप थ्री सर्च करो, क्या थ्री फर्स्ट रो में प्रेजेंट है, हाँ थ्री फर्स्ट रो में प्रेजेंट है। सेकंड रो में चेक करते हैं, सेकंड रो में तो प्रेजेंट नहीं है, तो सेकंड रो में हम लोग थ्री को इंसर्ट कर देते हैं अपने टू डी एरे में भी और सेट में भी। देन अगेन आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर वन है अगेन, तो वन फर्स्ट रो में चेक करेंगे प्रेजेंट है, सेकेंड रो में चेक करेंगे प्रेजेंट है, थर्ड रो में हम लोग फिर फाइनली इंसर्ट कर देंगे। तो ये हो गया आपका final resultant two D array. अब यहाँ पर आप देख सकते हो कि यहाँ पर आपको तीन डिस्टिंक्ट रो बनाने पड़े, क्योंकि यहाँ पर आपका जो हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी है वो वन का है थ्री, तो एटलीस्ट तीन रो तो आपको चाहिए ही चाहिए इन तीनों वन को एकोमोडेट करने के लिए। सिंपल सा था। यहाँ पर एक बार आपने टू डी एरे का साइज पता कर लिया कि क्या होने वाला है, साइज इन द सेंस की नंबर ऑफ रोज कितने होने वाले हैं, अगर आपने निकाल लिया तो उसके बाद से फिर आपका क्वेश्चन उतना टफ नहीं रह जाता है। उसके बाद बस आपको एक चीज का एक्नॉलेजमेंट डालना है कि हाँ इस रो में ये वाला एलिमेंट प्रेजेंट हो चुका है, तो इसके लिए आप सेट इस्तेमाल कर सकते हो, अनऑर्डर्ड सेट इस्तेमाल कर सकते हो, मैप इस्तेमाल कर सकते हो, इट डिपेंड्स अपॉन कि आप क्या प्रेफर करते हो। और एक चीज और है कि जो आपका नंबर वैल्यू है वो भी आपका वन से लेके टू हंड्रेड तक ही होने वाला है। तो अगर आप चाहो तो जो हम हम लोग एरे वाला मैप इस्तेमाल कर लेते थे वो भी आप कर सकते हो। तो वन से लेके टू हंड्रेड है तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, तो आप वो भी कर सकते हो, डिपेंड्स कि आप कौन सा मेथड प्रेफर करते हो। तो अब कोड पे आने से पहले एक चीज़ मैं बता देना चाहता हूँ कि अपना जो प्रचंड फेज है वो अभी चालू है D S A plus C P course का। अगर आपको कॉन्टेस्ट वगैरह देने में दिक्कत होते हैं तो उसके लिए स्पेसिफाइड जो आपको स्किल्स का रिक्वायरमेंट है वो आपको उस फेज के अंदर में कवर हो रहा है। तो अगर आप कॉन्टेस्ट दे रहे हो, जो कि आप दे ही रहे हो, अगर आपको दिक्कत हो रही है तो please ensure to check out that link I button में आ रही होगी या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स एंड स्क्रीन कहीं ना कहीं तो आ ही रही होगी, ठीक है। नहीं तो फिर आप क्वेरी कर दो कमेंट सेक्शन में, will pin it out for you, ठीक है। चलिए अब आ जाते हैं कोड एक्सप्लेनेशन पे। तो यहाँ पर क्या है, सबसे पहले हम लोग को निकालना पड़ेगा कि साइज क्या होने वाला है मेरे टू डी एरे का, मतलब कितने रो होने वाले हैं। तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, हर एक एलिमेंट का फ्रीक्वेंसी काउंट करेंगे, जिसका भी मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी होगा that is going to be our number of rows, ठीक है। अब हमें नंबर ऑफ रोज पता चल गया तो उससे हम इनिशियलाइज कर देंगे एक टू डी वेक्टर, ठीक है, टू डी एरे और एक two D array of sets, ठीक है, जहाँ पर हर एक जो एरे हो रहा था, ठीक है, वहां पर सेट होगा, ठीक है। अब फाइनली हम लोग क्या करेंगे, एरे में इटरेट करेंगे। उसके बाद हम लोग वन से लेकर के एन तक के सभी सेट में एक्सप्लोर करेंगे, ठीक है। अगर फर्स्ट सेट में प्रेजेंट नहीं है, ठीक है, तो फर्स्ट सेट में इसको डाल देंगे और फर्स्ट रो में इसको इंसर्ट कर देंगे। अगर मान लो फर्स्ट रो में प्रेजेंट है ये, तो फिर हम लोग सेकेंड रो में चेक करेंगे, फिर हम लोग थर्ड रो में चेक करेंगे। इस तरीके से जाते जाते हम लोग एन माइनस वन एथ रो तक जाके चेक करेंगे। और ये तो गारंटी है कि वन से लेकर एन माइनस वन में कोई ना कोई तो इसको खाली मिल ही जाएगा जहां पर ये प्रेजेंट नहीं होगा। और जहां पर ये प्रेजेंट नहीं होगा सबसे पहले हम लोग उसको अपने टू डी एरे में इंसर्ट कर लेंगे, देन हम लोग अपने सेट में इंसर्ट कर लेंगे। और एक बार हमने इंसर्ट कर लिया, फिर वहां से ब्रेक कर जाना काफी इंपॉर्टेंट है। अगर आप ब्रेक नहीं करोगे तो फिर ये कंटिन्यूअसली फिर नेक्स्ट रो में, फिर नेक्स्ट रो में, फिर नेक्स्ट रो में चेक करते जाएगा। पर एक बार आपने स्टोर कर लिया फिर वहां पर से आपको रुक जाना है, नेक्स्ट के लिए आपको चेक नहीं करना है, ठीक है। तो फिर फाइनली आपका जो आंसर हो जाएगा उसको आप स्टोर कर लेना and you can return it from here.
सो दैट्स इट, मुझे उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा। अगर इसके बाद भी कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन पे आ सकते हैं, या फिर आप जोड़ सकते हैं हमारे सोशल मीडिया पेजेस के हैंडल से, जिनका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। इस क्वेश्चन में क्या है कि आपके पास एन डिफरेंट टाइप ऑफ चीज़ है, ठीक है, एन डिफरेंट टाइप ऑफ चीज़ है आपके पास, और हर चीज़, ठीक है, आपका माउस खाएगा।
That's it for now. Thank you.
अब माउस भी आपके पास दो है, अगर माउस वन उस चीज़ को खाता है तो आपको रिवॉर्ड वन मिलेगा, और माउस टू उसको खाता है तो आपको रिवॉर्ड टू मिलेगा। अब आपको क्या करना है कि आपको वैसे माउस को खिलाना है जिससे आपका रिवॉर्ड जो है टोटल वो मैक्सिमाइज होना चाहिए। बट यहाँ पर एक और उन्होंने कंस्ट्रेंट दे दिया है कि जो फर्स्ट माउस है वो एग्जैक्टली के चीज़ खाएगा, के से ज़्यादा भी नहीं खाएगा, के से कम भी नहीं खाएगा, सिर्फ और सिर्फ के टाइप ऑफ चीज़ खाएगा। तो आपको बताना है मैक्सिमम आप कितना पॉइंट कमा सकते हो इस कंस्ट्रेंट को फॉलो करते हुए। तो यहाँ पर, अ, जो फर्स्ट टेस्ट केस दिया हुआ है उसको एक बार देखते हैं हम लोग। One one three four and then four four one one, ठीक है, ये रिवॉर्ड वन है एंड ये रिवॉर्ड टू है। और यहाँ पर के का वैल्यू सबसे पहले हम लोग वन ले लेते हैं। तो यहाँ पर अगर के का वैल्यू वन है तो यहाँ पर माउस वन को कौन सा हम लोग खिलाना चाहिए कि जो रिवॉर्ड है वो मेरा मैक्सिमाइज होना चाहिए। देखिए टोटल जो है आपका पूरा का पूरा mouse one plus mouse two मिला के वो पूरा का पूरा चीज वो खाने वाले हैं, ठीक है। बस दिक्कत ये है कि माउस वन जो है वो के ही चीज खाने वाला है और बाकी का जो चीज है वो माउस टू खा जाएगा, ठीक है, तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो बस आपको ये इंश्योर करना है कि ये जो के आप खिलाओ माउस वन को वो ऐसा खिलाओ जिसमें, जिसके कॉरस्पॉन्डिंग माउस टू का जो पॉइंट है वो मिनिमम होना चाहिए। तो यहाँ पर देखो, यहाँ पर मैं कौन सा ऐसा, अ, चीज खिलाऊं जिसमें माउस वन का जो रिवॉर्ड है वो मैक्सिमम है as compare to mouse two का रिवॉर्ड। तो यहाँ पर आप देखोगे फोर्थ वाला जो चीज है उस पर से माउस वन का रिवॉर्ड मैक्सिमम है एंड माउस टू का रिवॉर्ड थोड़ा कम है, उसके कॉरस्पॉन्डिंग वन है। अगर माउस वन इसको खाएगा तो फोर पॉइंट मिलेंगे और माउस टू इसको खा रहा है तो वन पॉइंट मिलेंगे, ठीक है। अब इसको छोड़ के अगर मैं इस वाले चीज को खिलवाता तो क्या होता, यहाँ पर से माउस टू को खाने से वन पॉइंट मिल रहे थे, माउस वन को खाने से तीन पॉइंट मिल रहे हैं, ठीक है। तो टोटल डिफरेंस क्या आया, टू का। अगर मैं, अ, माउस वन के जगह, माउस टू के जगह पे माउस वन से खिलवाऊंगा तो मुझे दो पॉइंट और ज्यादा मिलेंगे। अगर इस तरीके से मैं देखूंगा तो मुझे, अगर मैं माउस वन से खिलवाऊंगा माउस टू के जगह पे तो मुझे तीन पॉइंट और एक्स्ट्रा मिलेंगे। यहाँ पर अगर मैं माउस वन से खिलवा दूँ तो, तो यहाँ पर जो भी मेरा मैक्सिमम हो सकता था उससे तीन पॉइंट कम मिलेंगे, क्योंकि अगर इसको माउस टू खाता तो चार पॉइंट मिलते, पर आपने माउस वन से खिलवा दिया तो एक ही पॉइंट मिल रहा है ना, तो आपको जो हो सकता था उससे कम मिला है, ठीक है। यहाँ पर भी अगर आप देखो तो सेम है, माइनस थ्री, ठीक है। तो हम लोग इसको क्या करते हैं ना कि पहले पूरा का पूरा जो चीज़ है वो माउस टू को खिलवा देते हैं। तो पूरा का पूरा चीज़ कितना है, टोटल सेकंड वाला जो एरे है उसका सम ले लेते हैं, ठीक है, क्योंकि पूरा का पूरा पहले हम अज्यूम कर रहे हैं कि माउस टू ही खा रहा है। तो सबसे पहले four plus four plus two ten, ten points आ गए। अब हम लोग क्या चूज करेंगे, हम लोग चूज करेंगे वैसा चीज खिलाने का माउस वन को जिसमें से माउस वन और माउस टू का डिफरेंस सबसे ज्यादा है। तो यहाँ पर सबसे ज्यादा डिफरेंस कौन सा है, यहाँ पर ये वाले चीज पे, ठीक है। तो ये अगर हम लोग चीज वन खिलवा देंगे तो पॉजिटिव डिफरेंस थ्री का जाएगा आंसर में, ठीक है। इसका मतलब क्या हो गया, minus one plus three plus four, तो टोटल डिफरेंस किस चीज का आएगा, प्लस थ्री का। तो टोटल मेरा जो पॉइंट हो जाएगा वो थर्टीन हो जाएगा। अब के का वैल्यू मान लो मेरा टू हो जाता है जो कि इस क्वेश्चन में है, तो मैं क्या होगा, इस वाले चीज को तो मैं खिला चुका हूं, अब मैं सेकंड ऐसा चीज को खिलाऊंगा जहां पर मेरा डिफरेंस मैक्सिमम हो पॉइंट वन और पॉइंट टू के बीच में। तो ऐसा कौन सा पॉइंट है, ये वाला पॉइंट है। तो यहाँ पर अगर हम लोग खिलाएंगे तो मेरा जो स्कोर है वो किससे वेरी करेगा, मेरा स्कोर वेरी करेगा प्लस टू से, ठीक है। तो ये एक्चुअली क्या हो रहा है, thirteen plus three minus one, ठीक है, क्योंकि आपने पहले से अज्यूम कर लिया था कि माउस टू ने इसको खा लिया है, तो उसके कॉरेस्पॉन्डिंगली आपने पॉइंट ले लिया है, तो उस पॉइंट को आपको रिड्यूस करना पड़ेगा, माइनस वन आपने कर दिया। और अब आप माउस वन को खिलवा रहे हो तो माउस वन के कॉरेस्पॉन्डिंग जो पॉइंट है वो आपको ऐड करना पड़ेगा, तो यहाँ पर आ जा रहा है। तो एक्चुअली में आप यहाँ पर जो डिफरेंस है उसी को ऐड कर रहे हो, तो यहाँ पर this is equivalent to two आप ऐड कर रहे हो, तो टोटल ये क्या हो गया फिफ्टीन, जो कि यहाँ पर के लिए आंसर है। अब के का वैल्यू अगर मान लो थ्री हो जाता तो फिर आप क्या चुनते, थर्ड बेस्ट। तो थर्ड बेस्ट तो आपका यही है माइनस थ्री माइनस थ्री, तो आप किसी भी एक को पिक कर लो। अगर मान लो सेकंड वाले चीज को आप खिलवाते हो तो आपको कितना पॉइंट में चेंज आएगा, माइनस थ्री, क्योंकि यहाँ पर क्या था, यहाँ पर आपने पहले माउस टू को खिलवा दिया था तो उसके कॉरेस्पॉन्डिंगली आपने फोर पॉइंट कलेक्ट कर लिए थे, तो सबसे पहले तो आपको फोर पॉइंट देने पड़ेंगे। अब आप बोल रहे हो कि माउस वन इसको खाएगा, तो माउस वन अगर खाएगा तो उससे इसके कितना पॉइंट मिलने वाले हैं, वन पॉइंट मिलने वाले हैं। तो ओवरऑल जो डिफरेंस आने वाला है वो थ्री का आने वाला है, और वो भी नेगेटिव डिफरेंस, मतलब पॉइंट जो आपका कम जाएगा, ट्वेल्व हो जाएगा। सेम वे अगर के का वैल्यू फोर हो जाता तो फिर हम लोग और आगे बढ़ के जो नेक्स्ट एलिमेंट है उसको लेते हैं, ठीक है। तो this is the way, simple सा है। हम लोग क्या करेंगे, वैसे सारे पॉइंट को चुनेंगे जहां पर कि मेरा फर्स्ट माउस का रिवॉर्ड बहुत ज्यादा मिल रहा है as compare to second mouse, ठीक है। और एग्जैक्टली के बार हम लोग ये ऑपरेशन करेंगे and will get our answer. अब ये करने के लिए आप क्या कर सकते हो, आप प्रायोरिटी क्यू ले सकते हो, और प्रायोरिटी क्यू में आपको क्या स्टोर कराना है, रिवॉर्ड वन का डिफरेंस माइनस रिवॉर्ड टू का डिफरेंस, ठीक है, ये आपको स्टोर कराना है। और इस तरीके से जो भी आपका मैक्सिमम डिफरेंस वाला है वो आपको निकाल निकाल के उसमें से अपने आंसर में ऐड करते चलना है, ठीक है। कुछ हो सकता है पॉजिटिव आएंगे डिफरेंस, कुछ हो सकता है नेगेटिव आएंगे डिफरेंस, तो कोरस्पॉन्डिंगली आफ्टर के ऑपरेशंस आपको पता चल जाए कि मैक्सिमम आपका आंसर कितना आ सकता है। और ये करने के लिए प्रायोरिटी क्यू हमारे लिए बेस्ट ऑप्शन है, ठीक है। तो चलिए अब कोड देख लेते हैं। तो कोड पे जाने से पहले मैं आपको बता दूं कि हमारा ये जो ongoing DSA plus CP series है वो प्रचंड फेज में पहुंच चुका है, जिसमें हम बहुत ही टफ टफ कंसेप्ट और बहुत ही टफ, ऐसा नहीं कि इरेलीवेंट कंसेप्ट जो आप सुनते आ रहे होंगे डीएसयू वगैरह, और भी बहुत अच्छे अच्छे concept, LCA, LCA find करने का जो बाइनरी लिफ्टिंग तरीका होता है, लोएस्ट कॉमन एंसेस्टर, वो सारे हम लोग कवर कर रहे हैं। तो if you haven't followed you can follow, video I button में आ रही होगी, आप वहां से देख सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर जिस तरीके से हमने देखा, सबसे पहले हमने एक प्रायोरिटी क्यू बनाया। पहला अजम्पशन हमारा क्या था कि हम पूरा का पूरा जो चीज़ है वो रैट टू को खिलवा रहे हैं, ठीक है। एंड सेकेंड हम लोग क्या करने वाले हैं, हम लोग स्टोर करने वाले हैं प्रायोरिटी क्यू में क्या कि अगर मैं उसको रैट टू के जगह पे रैट वन से उसको खिलाऊं तो मेरा जो स्कोर है उसमें डिफरेंस क्या आने वाला है। तो उसका स्कोर में डिफरेंस क्या आने वाला है, R one of I minus R two of I, यही तो डिफरेंस आने वाला है अगर मैं रैट टू के जगह पे रैट वन से उसको खिलवाऊं, ठीक है। पॉजिटिव यहाँ पर आपका पॉजिटिव या नेगेटिव जो भी डिफरेंस होगा वो यही तो आने वाला है। फिर फर्दर हम लोग क्या करेंगे, अब आपका जो आंसर होने वाला है उस आंसर में आप क्या करोगे, हर बार फॉर के टाइम्स आप जो हाईएस्ट डिफरेंस वाला है उसको यहाँ पर से निकालोगे। Highest difference in the sense highest positive difference, ठीक है, पॉजिटिव डिफरेंस जो भी आपका उसको निकालोगे। फिर अगर पॉजिटिव खत्म हो गया तो जीरो डिफरेंस निकालोगे, और जीरो डिफरेंस खत्म हो गया तो लोएस्ट निगेटिव आप निकालोगे, ठीक है। तो उस तरीके से निकालते चलोगे और फिर आप उसको ऐड करते चलोगे। यहाँ पर पहली बार मैं, मैंने क्वेश्चन गलत पढ़ लिया था, मुझे क्वेश्चन मैंने ये समझ लिया था कि आप एटमोस्ट के हटा सकते हो, ठीक है। यहाँ पर एटमोस्ट के नहीं, क्वेश्चन में दिया हुआ है एग्जैक्ट के, तो इसीलिए यहाँ पर मैंने ये किया था तो गलत हो गया था, ठीक है। तो इसकी ज़रूरत नहीं है आपको, सीधा सीधा आप यहाँ पर आ जाओ और फाइनली जो आपका आंसर होगा उसको आप यहाँ पर से रिटर्न कर सकते हो। सो दैट्स इट. मुझे उम्मीद है आपको ये समझ में आ गया होगा। अगर इसके बाद भी कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन पे आ सकते हैं, या फिर आप जुड़ सकते हैं हमारे सोशल मीडिया पेजेस के हैंडल से, जिनका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। That's it for now, thank you.
Ram Ram coders, I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। बट ये क्वेश्चन आज का अच्छा नहीं था एक्चुअली, टफ था क्वेश्चन इंडीड, बहुत टफ था। ऐसे तो इजी है लिखने को, आप लिख पाओगे if you have good experience of graph, but T दे देगा जो ट्राई किए वो समझ पा रहे हैं मैं क्या किस और इशारा कर रहा हूँ, है ना। एंड सबमिशन आप लोग देख सकते हो 81 एक्सेप्टेड है बस कोड इसका। लाइक आई थिंक ये वन ऑफ द लोएस्ट है, लास्ट बहुत सारे कॉन्टेस्ट में लीटकोड का 81 ही एक्सेप्टेड हुआ है, ठीक है। एंड बट देखो अगर आप देखोगे यूजर ट्राइड तो वन ट्रिपल सेवन है, यानी कि अप्रॉक्स 2000 लोग ट्राई किए थे लिखने का, यानी कि कुछ तो है इस क्वेश्चन में कि लोग ट्राई कर पा रहे हैं बट ये एक्सेप्टेड नहीं हो पा रहा, राइट।
ठीक है, बड़े क्वेश्चन समझते हैं, समझने के पॉइंट ऑफ व्यू से क्वेश्चन तो हार्ड नहीं है, सिंपल बोल दिया क्वेश्चन में आपको कि आपको एक एरे दे दिया है, है ना, और एरे में हर एक इंडेक्स पे जीरो रखा हुआ है, दे आर सेड एक्सेप्टिंग एक इंडेक्स जो आपको बोल दिया कि इंडेक्स पी है तो उस पर जीरो नहीं है, उस पर क्या है वन है। वो क्वेश्चन आपको पहले बता दिया कि हाँ भाई इस इंडेक्स पे वन रखा हुआ है, ठीक है। मानो कि इधर बोल दिया कि भैया इस इंडेक्स पे से वन है, ठीक है, एक बड़ा एरे देते हैं, वो बड़ा सा एरे दे दिया, मैं आपको बोल दिया कि भाई ये इंडेक्स पे वन रखा हुआ है, बाकी सब पे क्या होगा बाय डिफॉल्ट जीरो, है ना। और कुछ इंडेक्स है तो बैंड है, बैंड मतलब क्या, देखो बेसिकली मान लो कि ये इंडेक्स बैन है, इंडेक्स बैन है, लेट्स अज्यूम, ठीक है, दो इंडेक्स बैन है, इसका मतलब क्या, इसका मतलब अभी फ्यूचर में हम लोग को जो ऑपरेशन करना अलाउड है वो ऑपरेशन हम लोग इन इंडेक्स पे नहीं कर सकते। मतलब मैं समझाता हूँ, लेट्स से आपको ऑपरेशन क्या अलाउड है ना, आप कोई भी एक सब एरे को चूज कर सकते हो और उसको रिवर्स कर सकते हो। मतलब मान लो मैं एक सब एरे को चूज किया ऐसा, ठीक है, तो इसको रिवर्स कर दूंगा तो क्या हो जाएगा, zero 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 one. Reverse करना सबको पता है। अच्छा, तो क्वेश्चन बोला कि आपको वो के देगा, आप कोई भी के लेंथ का सब एरे को चूज करके रिवर्स कर सकते हो, कर सकते हो। तो भैया बैन इंडेक्स का क्या कंसेप्ट है, इसका कंसेप्ट इतना ही आ रहा है ना, मान लो कि आपको के टू है कि आप दो लेंथ का सब एरे को रिवर्स कर सकते हो। अब ये चूज किया सब एरे, हाँ रिवर्स कर दिए, वन जीरो हो गया। तो ये इंडेक्स बैन था, जीरो था यहाँ पे, यहाँ पे वन आ गया, तो ये गलत बात है, ये हो नहीं सकता। मतलब ये मतलब यही होता है कि आप जो इंडेक्स बैन है ना उस पर जीरो के अलावा कुछ आ ही नहीं सकता। तो मतलब आप जो भी के लेंथ का सब एरे को चूज करके रिवर्स करोगे, ध्यान रखना पड़ेगा कि उसमें बैन इंडेक्स चेंज ना हो जाए। तो मतलब अगर आपको एन टू का अलाउड है तो you can not choose this sub array and reverse, that operation is prohibited. बात समझ में आ रही है? तो एट द एंड आपको बताना है आपको कितना ऑपरेशन लगेगा हर एक इंडेक्स को वन करने में। जैसे एक इंडेक्स तो बाय डिफॉल्ट वन है ही, हर एक इंडेक्स को बाय डिफॉल्ट हर एक इंडेक्स को वन करने में आपको कितना ऑपरेशन लगेगा। ऑब्वियसली जो इंडेक्स बैन है उनको तो कभी आप वन कर ही नहीं सकते, तो वहाँ आप माइनस वन प्रिंट करवा देना। जो इंडेक्स को बेसिकली हम कभी भी वन नहीं कर सकते वहाँ माइनस वन प्रिंट करवा सकते हो। बाकी जो इंडेक्स आप कर सकते हो उसको आप कर दोगे। और कितना ऑपरेशन हो गया, जैसे एग्जाम्पल इसी केस में अगर मैं इंडेक्स फोर का बात करूँ, इसको वन होने में कितना ऑपरेशन लगेगा, एक ऑपरेशन में अगर एक के टू है तो टू का सब चूज किया तो एक ऑपरेशन में हो जाएगा वन। अच्छा इंडेक्स फाइव का भैया तो बैन है, कभी हो ही नहीं सकता भैया, है ना। और एक्चुअली इस केस में देखोगे ना, इसमें और कुछ भी आंसर पॉसिबल नहीं होगा, क्योंकि ये वन हो जाएगा और रिवर्स करोगे तो जीरो वन इधर आ जाएगा, उसके बाद ये इधर आगे बढ़ नहीं पाएगा क्योंकि बैन है, और इधर से भी पीछे नहीं जा पा रहा, तो ये सब कभी भी वन हो नहीं पाएंगे। तो इस केस में सबका answer minus one minus one minus one one zero one minus one minus one minus one रहेगा। इसी केस में मान लेते हैं के थ्री होता है हम लोग का, कि तीन लेंथ का सब हम लोग का अलाउड है, तो क्या करते हैं भैया कि भैया तीन रन का अगर अपने को सब एरे अलाउड है तो अगर मैं ये एक सब एरे चूज करूंगा तो इधर वन आ जाएगा जो कि दिक्कत दे देगा। अगर मैं ये सब एरे चूज करूंगा भैया लेट से ये वाला, तो रिवर्स होके भी सब एरे चेंज होने वाला है नहीं, ये रहेगा है ना, जीरो वन जीरो रिवर्स होके भी फायदा नहीं है। अब भैया ये सब एरे चूज करूंगा मैं, हम्म, तो ये वाला वन हो जाएगा, जीरो वन, तो ये इंडेक्स पे तो एक ऑपरेशन में वन हो सकता है। अब फिर भैया अगर मैं, तो इस में आपको कंटिन्यू करना है, आपको बताना है कि सबसे मिनिमम टाइम क्या लगेगा किसी भी इंडेक्स को वन होने में। The minimum time required for index to become one, and अगर वो कभी भी नहीं बन सकता तो वहाँ पे माइनस वन प्रिंट करवा देना। This is a question, question पूर्ण रूप से क्लियर है। एंड अगर आप इसमें टाइम दिए अच्छा खासा, क्योंकि मैं एक घंटा दिया हूँ, मैं एक घंटा दिया हूँ, तो अगर आप अच्छा खासा टाइम दियो तो आपको समझ पाओगे भैया ये क्या है, BFS। क्योंकि अगर आप ग्राफ का प्लेलिस्ट देखे हो अच्छे से, उसको भी छोड़ो, अगर आप PPS के अलावा अभी हम लोग का जो सीपी सीरीज चल रहा है अस्तित्व, और अभी तो प्रचंड चल रहा है अस्तित्व आरंभ में, अस्तित्व में जो ग्राफ में पढ़ाया था, इंट्यूशन बिल्डअप सिखाया था, तो जब भी हम लोग को पूछता है कि शॉर्टेस्ट टाइम कितना लगेगा, तो कहीं ना कहीं हम लोग के ग्राफ में BFS ध्यान आता है, वही आना भी चाहिए क्योंकि इसमें कोई एज वेट नहीं है। मतलब भैया क्या बात हो रहा है, इनिशियली आप कहाँ हो, इंडेक्स थ्री पे आपका वन है ना, तो थ्री से आपका वन कहाँ कहाँ जा सकता है। अगर आप ये सब चूज करोगे तो वन फाइव पे आएगा, पर फाइव बैंड है तो नॉट पॉसिबल। और अगर आप ये सब चूज करोगे तो वन कहीं जाएगा नहीं, इधर ही रहेगा। ये सब चूज करोगे तो वन इंडेक्स वन पे जाएगा, तो थ्री से बस वन पे ही जा सकते हैं। मान लो फाइव बैंड नहीं होता, सिक्स बैंड होता, तो थ्री से आप फाइव पे भी जा पाते हैं, वन पे भी जा पाते हैं, और कहीं नहीं जा पाते, है ना। फिर आप वन से कहाँ कहाँ जा पाओगे, वन पे अगर आपका वन आ गया, अगर आप ये सब चूज करोगे तो आप वन में ही रह जाओगे, ये चूज करोगे तो वही थ्री पे जा रहे हो, पर थ्री तो विजिटेड है, राइट। अच्छा, तो और तो भैया कुछ ऑप्शन ही नहीं है, नहीं है। अब फाइव पे जाओ, फाइव से भैया ये चूज करोगे तो फाइव वन, फाइव से सेवन पे जाएगा, सही बात है। ये चूज करोगे तो भैया फाइव पे ही रहेगा, ये चूज करोगे तो वो वापस थ्री पे जाएगा, जो कि अगेन प्रोहिबिटेड है, तो थ्री ऑलरेडी विजिटेड है, सॉरी। फिर सेवन से भैया आप क्या बोलोगे, भैया सेवन पे आ गया, अगेन एक ही सब चूज कर सकते हैं ये वाला, सेवन से फाइव पे जाएगा जो कि ऑलरेडी विजिटेड है, खत्म। तो भैया हम लोग बोल सकते हैं इंडेक्स थ्री पे तो जीरो ऑपरेशन में हो जाएगा वन, इंडेक्स वन में फाइव पे एक ऑपरेशन में आ सकता है, इंडेक्स सेवन पे दो ऑपरेशन में आ सकता है, बाकी कोई इंडेक्स वन आ ही नहीं सकता। सिंपल यही तो लॉजिक होता है। थोड़ा सा अच्छा सा बढ़ा के इसमें देख लेते हैं, आप लोग का भी दिमाग खुल जाएगा। ये इंट्यूशन आपको बनना चाहिए था एटलीस्ट। अगर आप अस्तित्व फेस पूरा अच्छे से देखे हो, मेरे मेंटी हो बेसिकली, तो, तो आपको पूरा बनना ही था, इतना पार्ट तो आपको होना था, इसके बाद सोचा जाता, राइट। मान लो ऐसा कुछ है, ठीक है। के दे दिया फोर, फोर लेंथ का सब आपका अलाउड है। तो इनिशियली आपका कौन सा इंडेक्स पे है, नेमिंग कर देते हैं हम लोग। इनिशियली आप कौन से इंडेक्स पे हो, इंडेक्स टू पे, ठीक है भैया।
तो भैया टू से हम कहाँ कहाँ जा सकते हैं, ये टू से ये वन कहाँ कहाँ जा सकते हैं। मान लो आपको इसमें लेट्स अज्यूम कि ये बैंड है सिक्स एक ही बैंड है, ठीक है। तो भैया टू से अगर हम एक सब ऐसे चूज करेंगे लेंथ फोर का, तो ये कहाँ आएगा, यहाँ पे आएगा घूम के, तो टू से वन पे जाएगा। अगर ऐसे एक सब चूज करेंगे भैया तो ये टू से थ्री पे जाएगा। अगर भैया ऐसे एक सब चूज करेंगे तो ये टू से फाइव पे जाएगा, है ना। अब वो देख लो सारा ऑड ऑड पे जा रहा है, ये ऑब्जर्वेशन है, सारा ऑड पे, एक ऑड पे गया तो सब प्लस टू प्लस टू करके ऑड पे जा रहा है, है ना, और कहीं नहीं जा सकता, इतने ही जा सकता है ना। अच्छा अब वन से भैया, वन से देखो, वन पे अगर आपका वन है तो अगर आप यही सब चूज करोगे, कौन सा, ये वाला, वन पे वन है ना, तो वन से टू पे जाएगा, टू पे ऑलरेडी विजिटेड है। अच्छा अगर आप ये सब चूज करोगे तो वन से कहाँ जाएगा, अब फोर पे जाना चाहिए, क्यों, क्योंकि अभी टू पे गया था तो आपको लॉजिक बन रहा है, वन से फोर पे जाएगा। थ्री से अगेन, थ्री से अगर आप ये सब चूज करोगे बड़ा वाला तो कहाँ जाएगा, थ्री से जीरो पे जाएगा, थ्री से जीरो पे जाएगा। फिर नेक्स्ट कहाँ जाना चाहिए, बाय डिफॉल्ट टू पे जाना चाहिए, कॉमन सेंस है, आप तो आपका काम कर रहा है, पर टू विजिटेड है तो हम जाएंगे नहीं टू पे, टू के बाद फोर पे जाना चाहिए, और फोर पे कब जाएगा, अगर आप ये सब चूज करोगे तो, क्या आप समझ पा रहे हो, सब करोगे तो आपको समझ में आएगा। पर फोर भी हम लोग का विजिटेड है तो नहीं जाएंगे। और फोर के बाद कहाँ जाएगा, सिक्स पे, अगर आप ये सब चूज करोगे तो सिक्स पे जाएंगे हम लोग, है ना। और सिक्स हम लोग का बैन है, सॉरी सिक्स पे भी जा नहीं सकते। तो बेसिकली आपको देखना है ना कि थ्री से आप कहाँ कहाँ जा सकते हो। आपको पता चल गया कि भाई जीरो और आपको प्लस टू प्लस टू करना है, तो आपको बेसिकली लेफ्ट राइट पार्ट चाहिए। या लेफ्ट मोस्ट में जीरो पे जा सकता हूँ, राइट मोस्ट में सिक्स पे जा सकता हूँ। अब आपको प्लस टू प्लस टू करना है, जीरो पे है, जीरो टू विजिटेड, जीरो पे थ्री से जीरो पे जा सकते हो, चले गए। नेक्स्ट टू पे भैया टू तो विजिटेड है तो नहीं जाएंगे, फोर पे गए फोर भी विजिटेड है नहीं जाएंगे, सिक्स पे गए सिक्स पे बैन है नहीं जाएंगे, खत्म। थ्री से बस जीरो है। वैसे फाइव आपको पता है, फाइव से लेफ्ट लेफ्ट मोस्ट क्या होगा, लेफ्ट मोस्ट फाइव का ये रेंज है, है ना। फिर फाइव से लेफ्ट मोस्ट है आपका टू, फिर राइट मोस्ट क्या है फाइव का, ऐसा रेंज है ना। राइट मोस्ट है भैया फाइव का सिक्स, तो टू फोर सिक्स तीन इंडेक्स आपको ट्रेवल करना है। अब टू विजिटेड है, फोर विजिटेड है, सिक्स नया है, सिक्स पे जाओ, सिक्स वाली बैंड है, I am so sorry. तो अगेन फोर जीरो पे आए, तो अगेन आप फोर से सेम स्टार्ट करोगे, क्यों, फोर से लेफ्ट मोस्ट क्या है भैया, ऐसे है, लेफ्ट मोस्ट फोर से होगा वन, राइट मोस्ट क्या होगा भैया, ऐसे है, तो सेवन, तो वन थ्री फाइव सेवन, और वन विजिटेड है, थ्री विजिटेड है, फाइव विजिटेड है, सेवन नया है, फोर से आप जाओगे सेवन पे, राइट। अगेन इंडेक्स जीरो, जीरो से लेफ्ट मोस्ट क्या है, लेफ्ट मोस्ट तो कुछ नहीं है, और राइट मोस्ट क्या होगा थ्री, तो एक ही इंडेक्स है थ्री और थ्री विजिटेड है, तो बस सिक्स सेवन पे आया। और सेवन पे अगेन आप देखोगे सेवन से लेफ्ट मोस्ट क्या है, कुछ नहीं होगा, राइट मोस्ट क्या होगा, एक ये होगा, तो उससे फोर पे जा सकते हो, बट फोर ऑलरेडी विजिटेड है तो खत्म। तो आपका आंसर हो जाएगा इंडेक्स टू पे जीरो ऑपरेशन हो गया, इन तीन इंडेक्स पे एक ऑपरेशन में वन आ जाएगा, ये दो इंडेक्स पे दो ऑपरेशन में आएगा, या इंडेक्स पे तीन ऑपरेशन में आएगा, और अगर कोई इंडेक्स बच गया तो उसमें कभी आ ही नहीं सकता। ये ऐसे हमको करना है सॉल्व बी एफ एस, ये आपको समझ में आ रहा है। फिर जो लेफ्ट मोस्ट राइट मोस्ट आप बोलिए कैसे निकाल रहे हो, सिंपल बात है भाई, ये आपको थोड़ा मैथ से करना है, इसमें कुछ भी नहीं है। मान लो आपको वन इधर है, आपको निकालना है और के फोर है आपका, लेफ्ट मोस्ट राइट मोस्ट क्या है, लेफ्ट मोस्ट कैसे निकालोगे आप? लेफ्ट मोस्ट मतलब कि ये आखिरी में होना चाहिए, है ना, राइट मोस्ट मतलब ये पहला होना चाहिए। बट अगर ये, ये सब अगर मान लो बड़ा होता तो आप बोलते हाँ ये, ये सब अरे आपको देखना पड़ेगा कि छोटा है, तो लेफ्ट मोस्ट क्या है, या तो यहाँ से खत्म होना चाहिए पर इसका बाउंड्स को भी सेटिस्फाई करना चाहिए, तो आप वो देखोगे कि हाँ भाई तो ये होगा लेफ्ट मोस्ट का ना। इस एरे में इसका पोजिशन कहाँ हो सकता है आपको पता होना चाहिए कि रिवर्स होकर यहाँ पे आएगा। तो आप ऐसे सोचो सिंपल सिंपल कि लेफ्ट मोस्ट मतलब क्या कि ये लेफ्ट मोस्ट सब है इसमें ये होना चाहिए, तो ऐसा होगा एक्चुअल में, है ना, ठीक है। अगर एक्चुअल में ऐसा सब एरे हो रहा है लेफ्ट मोस्ट वाला तो इसका पोजीशन क्या होगा, मतलब ये इंडेक्स वन है, इंडेक्स जीरो है, index minus one, index minus two, तो इसका पोजीशन कहाँ होता है बाय डिफॉल्ट माइनस वन। अगर रिवर्स करोगे आप तो वन आएगा आपका माइनस टू पे, sorry, but minus two index is not possible. क्यों? क्योंकि एक्चुअली आपका लेफ्ट मोस्ट माइनस टू से, ये अरे आप एज्यूम करें माइनस टू से शुरू हो रहा है, इससे आपका ऐसा आंसर आ रहा है। आप एज्यूम कर रहे हो कि ये माइनस टू से शुरू हो रहा है, इससे आपका ऐसा आंसर आ रहा है, बट एक्चुअली हमारे शुरू हो रहा है जीरो से, तो आपका आंसर एक्चुअली में क्या आना चाहिए, प्लस फोर करके टू। ये आप खुद से मैथ्स करोगे ना आपको समझ पाओगे। देखो मैं सिंपल सा बोलूँ कि अगर इधर वन है तो लेफ्ट मोस्ट इसका मतलब इसका जितना सब है, इसका क्या क्या सब है पॉसिबल, आप ऐसा सोचिए। इसका एक सब है पॉसिबल ऐसा है फोर लेंथ का, और एक ये वाला, और एक ये वाला, आखिरी वाला ये वाला, ये चार सब पॉसिबल है। और हर एक सब का मैं क्या बोला, ऑब्जर्वेशन था कि इसका अगर रिवर्स होकर यहाँ जा रहा है, हर बार प्लस टू प्लस टू हम लोग का हो रहा है हर एक शिफ्ट में। मतलब देखो अगर ये सब चूज करूँ मैं तो इसमें जब रिवर्स ऑपरेशन अप्लाई करोगे आप index zero one two three four five six seven, तो इंडेक्स ये जो फोर पे अभी रिवर्स होकर कहाँ चला जाएगा, ये वन पे, पक्की बात। मतलब फोर माइनस सब एरे का साइज है के माइनस वन है ना, तो के फोर है तो वन पे जाएगा। वन के बाद नेक्स्ट अब अगर मैं देता हूँ ये वाला, अभी कहाँ पे जाएगा वो, फोर से कहाँ आएगा, इधर आएगा, राइट। अगर आप रिवर्स करके खुद देखो ना, एक दो तीन चार है, रिवर्स करोगे तो ये यहाँ पे आ जाएगा, तो फोर थ्री पे। अगर आप नेक्स्ट होगे तो ये आएगा, देखो खुद फाइव पे आएगा। फिर आप आखिरी वाला लोगे तो ये फोर आखिरी में चला जाएगा सेवन पे, राइट। ये आप मानते हो, तो ऐसे होता है। तो अगर हमको फर्स्ट वाला पता है कि लेफ्ट में स्टार्टिंग कहाँ से एंडिंग कहाँ से, वन से सेवन, तो वो प्लस टू प्लस टू करके हर एक को इटरेट कर सकते हैं, चेक कर सकते हैं, क्या आप समझ पा रहे हो। अब मैं बोला कि दिक्कत बस इतना सा है ना, आपको ध्यान रखना पड़ेगा एच केस का कि अगर ऐसा कभी हो गया भैया कि और इधर से है हम लोग का वन, तो लेफ्ट मोस्ट आपको ऐसा होना चाहिए, पर इधर तो वो है ही नहीं, क्या इधर कोई एरे है ही नहीं, तो लेफ्ट मोस्ट भले वहां से हो, पर स्टार्टिंग तो यहीं से होगा, तो कुछ इंडेक्स स्किप करना पड़ेगा। मतलब, मतलब भैया ऐसा ना कि अगर लेफ्ट मोस्ट आप लेते तो आपको इंडेक्स क्या होता है इसका शिफ्टिंग वाला, मैं अभी अभी बात किया, इंडेक्स वन पे वन माइनस के माइनस वन यानी कि माइनस टू, के फोर है, तो minus two is not possible, तो minus two is not possible, right. तो माइनस टू पॉसिबल नहीं, तो स्टार्टिंग पॉइंट क्या है, जीरो, माइनस टू स्टार्टिंग पॉइंट नहीं है, तो आपको दो टू स्किप करना पड़ रहा है, माइनस टू से माइनस वन और जीरो, फिर स्टार्ट करना पड़ रहा है। और हर एक बार आप जब एक सब को आप आगे बढ़ाते हो तो हमें क्या होता है, ये प्लस टू प्लस टू आगे बढ़ता है, तो ये प्लस टू प्लस टू दो बार माइनस टू से माइनस वन फिर जीरो, एक्चुअली जीरो से स्टार्ट हो रहा है आपका एरे, फिर टू पे चला गया। ये आप अपना कैलकुलेशन जैसे करना है कर लो। बोलने का मतलब ये है ना कि स्टार्टिंग टू से होगा, इसका एंडिंग कहाँ से होगा, वन प्लस के माइनस वन यानी कि फोर। तो हाँ के माइनस वन फोर और टू से फोर, आपको दो इंडेक्स पे ट्रेड करना है, बस इतना ही बोलने का मतलब है मेरा। ये आप अपने कैलकुलेशन से जैसे करना है कर सकते हो, क्योंकि इसमें अगर आप सब है लोगे वन को इंक्लूड करता है, एक फर्स्ट सब है ये होगा तो ये यहाँ पे आएगा, और एक सब ये होगा ये यहाँ पे जाएगा, बस टू फोर तो ही पॉसिबल है। वैसे आपको राइट का भी चेक करना पड़ेगा, ये मैं बेकार में अगर टाइम वेस्ट है, ये आप खुद से भी कर सकते थे ये चीज़ तो अपने हिसाब से देख के। अगर आपका वन इधर ही है, है ना, तो आपका राइट मोस्ट ऐसा होना चाहिए, बट ऐसा होगा नहीं। एक्चुअली राइट मोस्ट आपका अरे यही पॉसिबल है, क्योंकि उसका आगे अरे पॉसिबल ही नहीं होगा। तो आप क्या करोगे भैया, अगर ऐसा हो रहा है तो हम लोग का अभी क्या होना चाहिए आप निकाल दोगे, but since this is not possible तो इसको एन के रेंज में लाने के लिए पुश करोगे, जितना पुश करोगे उतना माइनस कर दोगे, है ना। एक पुश एक सब आप जो आगे शिफ्ट कर रहे हो तो आपका जो रिवर्स का एलिमेंट है प्लस टू शिफ्ट हो रहा है, तो इसमें दो पीछे करोगे, जितना पीछे करोगे उतना माइनस कर दोगे, जैसे इसमें उतना प्लस किए थे, तो बेसिकली आपको एल से आर रेंज निकल जाएगा। बोलने का मतलब ये है। फिर आप ये एफ सिंपल लगा सकते हो कि स्टार्टिंग पॉइंट ये है, अब यहाँ से इसका एल से आर का रेंज क्या है, उसमें हम प्लस टू प्लस टू जाकर देखेंगे विजिटेड है तो है, ये तो बैन है तो स्किप करेंगे, और this is how we proceed. ये पूरा हम समझ चुके हैं। अगर आप लोग ये किए हो, बहुत लोग ये करके आए थे तो आपका टी आई आया होगा, कोई घबराने वाला या कोई एस्टोनिशिंग बात नहीं। टी आई आना बहुत ही जायज़ बात है। क्यों जायज़ बात है भैया, क्यों नहीं जायज़ बात है? अगर आप इंडेक्स थ्री पे हो, ठीक है, बहुत बड़ा सबर है आपका, इसका लेफ्ट रेंज आ रहा है वन मान लो, और राइट रेंज आ रहा है इलेवन, तो आप क्या कर रहे हो, वन पे जा रहे हो, थ्री पे जा रहे हो, फाइव पे, सेवन पे, नाइन पे, वो देख रहे हो विजिटेड है क्या, विजिटेड है तो स्किप कर रहे हो, या फिर बैंड है तो स्किप कर रहे हो, तो जा हर एक पे रहे हो, फिर जो जो आपके क्यू में घुसा है घुसा दे रहे हो, है ना। फिर उसका अगेन आप निकाल रहे हो, मान लो इधर घुस गया कुछ भी, अब उसका आया लेफ्ट से राइट टू से लेकर ट्वेल्व तक, अब क्या करोगे इसका टू, ये मानो वन है, वन का टू से ट्वेल्व आया, तो अब two four six eight ten twelve हर एक पे जाओगे, देखो विजिटेड। मैं मानता हूँ आपका क्यू में तो एलिमेंट्स लिमिटेड ही रहेंगे, क्यू में एलिमेंट्स लिमिटेड ही रहेंगे, वो हर एक एलिमेंट एक ही बार आएगा, तो क्यू में ऑफ एन एलिमेंट्स घुसेंगे, बट सिंस एक एलिमेंट के आपको travel n by two elements worst case में करना पड़ेगा भाई, या तो सारा और वर्स्ट केस में क्या सारा ऑड पे आपको जाके देखना पड़ेगा कि कौन कौन से ये सकता हूँ, फिर सारे इवेंट पे जाके देखना पड़ेगा कौन कौन से ये सकता हूँ, तो एन बाई टू होगा एक एलिमेंट की। वर्स्ट केस में एन एलिमेंट की एन बाई टू ट्रेवल करोगे तो एन स्क्वायर हो जाएगा ये, तो क्यों दिक्कत है, ठीक है, ये आराम से आएगा। मेरी बात समझ में आ रही है? अगर आपको ये समझ में आएगा तो एक बार कमेंट में लिखो भैया अंडरस्टूड टी आई क्यों आ रहा है, ठीक है, क्योंकि आप एक एलिमेंट की आप देख रहे हो उसका रेंज क्या है यार, रेंज आपको पता है हमेशा प्लस टू प्लस टू बढ़ता है, तो आप सारा ऑडियो सारा इवेंट पे ट्रेवल करोगे तो आपको समझ में आएगा ये दिक्कत है। तो क्या उपाय है भैया इसका? इसका उपाय है डी एस यू।
एक पेंटर वाला क्वेश्चन भी मैं करवाया था अभी अभी, मतलब <laughs> जो Bro Coders करवाते हैं वो इसको दे देता है, ये कोई मेरे को बोला था डिस्कॉर्ड में, ये सही बात, वैसी बात होगी। अभी अभी जस्ट लास्ट वीक हम सेम क्वेश्चन किए थे डीएसयू में कि भैया कैसे करना है सॉल्व। तो इधर मैं समझाने वाला कुछ भी नहीं हूँ, डीएसयू में मैं सब समझाया था, इधर मैं बस लगा दूंगा कैसे अप्लाई करना है इस क्वेश्चन में, बाकी सब सेम है। सेम क्वेश्चन डीएसयू में मैं किया था, कोड मैं आपको दिखा दूंगा मेरा, वो वीडियो आप देख के आओ, ऊपर आई बटन में वो वीडियो आ रहा होगा, ठीक है। क्या क्वेश्चन था वो मैं बता देता हूँ। बेसिकली ये क्वेश्चन ऐसा था कि let's say you paint a three से फाइव वाला, अब एक वॉल पेंट करना था, अब एक रेंज थ्री से फाइव को पेंट किए, आपको रेंज वन से इलेवन तक पेंट करना है, थ्री से फाइव पेंट किए, फिर आप पेंट किए मान लो सेवन से टेन, आपको वन से इलेवन पेंट करना है, तो आप वन पे जाके पेंट किए, टू पे जाके पेंट किए, थ्री पे जाके पेंट करोगे तो फिर पता है वो तो ऑलरेडी पेंट हो चुका है, ऐसा कुछ था, तो थ्री पे पेंटिंग हम नहीं करेंगे। तो कहाँ फोर पे गए वो भी पेंटिंग हो चुका है, फाइव पे गए वो भी पेंटिंग हो चुका है, सिक्स, सिक्स पेंटिंग नहीं हुआ है, सिक्स पे पेंटिंग की। तो हम लोग को क्या मतलब था कि हम लोग अब वन से वन में हर एक पे ट्रैवल करेंगे तो दिक्कत हो जाएगा, ट्रैवल वहीं करना चाहिए जो खाली है वन से वन में। तो कैसे ट्रैवल कर रहे थे, इधर भी वही करना है हम लोग को, जैसे वन थ्री से फाइव सेवन नाइन सेवन और थ्री से सेवन मान लो ऑलरेडी विजिटेड है, इससे ऑलरेडी विजिटेड है कुछ कुछ, तो वन के बाद मेरे को जाना कहाँ चाहिए, सीधा नाइन पर जाना चाहिए, और मान लो इलेवन बैंड है तो नाइन के बाद मेरे को कहीं जाना ही नहीं चाहिए। तो ये काम अगर मैं कर सकूँ कि हाँ मेरे को वन से इलेवन तक ट्रैवल करना है, तो मैं ट्रैवल वहीं करूँ जहाँ मेरे को अलाउड है, जहाँ विजिटेड नहीं है, जहाँ बैंड नहीं है, तो मेरा काम आसान से हो जाएगा। तो ये काम करता है, यही सेम क्वेश्चन है, ऐसे ही क्वेश्चन था वो भी कि मैं वहीं वहीं जाना है जहाँ दीवार खाली है, मैं वहीं वहीं जाना है जहाँ विजिटेड ऑलरेडी नहीं है भाई। तो कैसे करते हैं ये वाला डीएसयू से करते हैं ना, क्या बोलते थे, इसी क्वेश्चन का एग्जाम्पल देता हूँ। थ्री से फाइव, तो हम लोग डीएसयू में बोल दिए भाई हाँ थ्री तेरा पेरेंट्स कौन है, जब जब हम थ्री से फाइव पेंट करेंगे ना, मामला देखो ऐसे, ये सब बेकार मैं बता रहा हूँ, वो सब वीडियो में बताया था मैं, मैं बस एक आइडिया के आपको दे देता हूँ। उस क्वेश्चन में हम बोले थे मान लो थ्री से फाइव था, तो हम बोले थ्री को जब पेंट कर दिया, इनिशियली सबका पेरेंट कौन है, वही है नाइन टेन। अब थ्री को पेंट किए, अब थ्री को पेंट कर दिया तो अब थ्री खुद तो पेंट हो चुका है, अब थ्री बोलेगा भाई मेरे को और पेंट मत करो, अब फोर को पेंट करना, मेरा पेरेंट फोर हो गया। तो जब फोर को पेंट करेगा थ्री फोर फाइव है ना, तो फोर बोलेगा ठीक है मैं तो पेंट हो गया, अब अगली बार मेरे को कोई मत करना, मेरे को नेक्स्ट को ही करना। फाइव को पेंट किया, फाइव बोलेगा अगली बार मेरे को मत करना, मेरे नेक्स्ट को करना। सिक्स, थ्री से फाइव जब पेंट करोगे ये अपडेट हो गया, ऐसा हो गया। फिर आप पेंट कर रहे हो मान लो नेक्स्ट इंडेक्स आपका है पेंटिंग का सेवन से टेन, और सेवन को पेंट के सेवन का पेरेंट कौन है, सेवन सेवन पेंट हो गया। और सेवन अगली बार कोई मेरे पे आएगा तो मेरे पास मत जाना, एट पे जाना, एट पेंटिंग नहीं हुआ है, एट को पेंट किए फिर एट बोलेगा नाइन पे जाना, नाइन बोलेगा टेन पे जाना, सेवन से टेन था ना, और टेन बोलेगा अगली बार इलेवन पे जाना, अगली बार। और पेंट करने आए मान लो वन से इलेवन, और वन को पेंट किए सही से हो गया, वह वन बोलेगा मेरे पास मतलब गया टू पे जाना, टू पे आप गए, टू बोलेगा हाँ पेंट हो गया, और मेरे पास मतलब गया थ्री पे जाना।
अब थ्री पे जब आप गए, अब थ्री पे जाओगे नहीं, ये डीएसयू आपको दे देगा कि भाई हाँ थ्री का पेरेंट फोर है, फोर का पेरेंट फाइव है, फाइव का पेरेंट सिक्स है, सिक्स का पेरेंट सिक्स है, तो अगली बार सीधा इधर से सिक्स पे जंप करोगे। ये आपको डीएसयू इंटरनली काम कर देता है, आपको पता है फाइंड पेरेंट वगैरह डीएसयू समझाने वाला नहीं हूँ मैं। टू क्या बोला, थ्री के पास जाओ, थ्री बोला फोर के पास जाओ, फोर बोला फाइव के पास जाओ, फाइव बोला सिक्स के पास जाओ, सिक्स बोला मेरे पास से रुको। तो अब कहाँ जाओगे, सीधा सिक्स पे जंप करोगे। ये डीएसयू आपको एक बार में आके दे देगा लॉग इन टाइम में, राइट। सिक्स को आप पेंट किए, अब सिक्स को अपडेट करके बोलते अगली बार भाई, अगली बार कोई सिक्स पे आएगा तो उसको सेवन पे भेज देंगे। अब आप सेवन पे गए, सेवन आपको बोला एट पे जाओ, ये काम डीएसयू दे देगा, है ना। और डीएसयू आपको कहाँ स्टॉप करेगा जाके, सीधा इलेवन पे, जहाँ पे दोनों सेम है वहाँ पे डीएसयू आपको स्टॉप करेगा। अब इलेवन का पेंट करके बोलेगा अगली बार आप ट्वेल्व पे जाना, बस तो खत्म है ये बात। अब ट्रेवल सिर्फ सिलेक्टिव इंडेक्स पे कर रहे हो। इस क्वेश्चन में भैया हम कैसे यूज करेंगे, एक ऑड इवन का बना देंगे, मतलब ऑड एक, एक ऑड इंडेक्स बना देंगे भाई कि हाँ भाई one three five seven nine eleven मान लो कुछ है। तो अब इनिशियली सब क्या बोल रहे हैं, खुद के पेरेंट्स खुद ही है, है ना। अब मान लो कोई इंडेक्स बैन है, जैसे इंडेक्स थ्री बैन है, तो मतलब क्या, थ्री बोलता है मेरे पास मत आओ, मेरे पास का फायदा नहीं है, अब मैं नेक्स्ट पे जाऊँ। थ्री का नेक्स्ट कौन है, ऑड फाइव, तो थ्री का पेरेंट आप बाई डिफॉल्ट फाइव को बना दो, है ना। इस सब चेंजेस आप एडजस्ट कर सकते हो और खत्म। अब मान लो अब आपको अब जाना है, ट्रैवल करना है वन से इलेवन तक, तो आप क्या बोले, वन पे गए तो हाँ वन को आप कर दिया अपडेट, रजिस्टर्ड हो गया वन। अब वन बोलेगा अगली बार कोई मेरे पास आएगा तो मेरे पास मत आना, कहाँ जाना, थ्री के पास जाना, वन सीधा बोलेगा, है ना। अब थ्री के पास गए एंड डीएसयू आपको पता है थ्री के ऊपर फाइव है तो सीधा फाइव पे आपको आके छोड़ेगा, फाइव को आप कर दोगे अपना काम, फाइव से आप अपडेट करोगे, विजिटेड हो गया फाइव तो अगले सेवन कर दोगे, फिर डीएसयू आपको अगेन सेवन पे हो जाएगा, सेवन को अपडेट करके नाइन कर दोगे, नाइन पे हो जाएगा, फिर कर दोगे, वन पे हो जाएगा, फिर इसको आप कर दोगे next to thirteen unknown index खत्म। अगर अगली बार आपको ट्रैवल करना होगा मान लो वन से लेके फिफ्टीन तक, तो आप वन से जाओगे, वन बोलेगा भाई थ्री पे जाओ, थ्री बोलेगा फाइव पे जाओ, फाइव बोलेगा सेवन पे जाओ, तो आपको डीएसयू एक बार में सीधा कहाँ पहुंचाएगा, जहाँ आपका खाली है, जहाँ आपको मैच कर रहा है थर्टीन थर्टीन। अब इधर आप अपडेट करना है फिफ्टीन और ऐसे आप आगे बढ़ोगे। तो ऐसे आपका ट्रैवल से क्या होगा, सिर्फ उसी उसी पे आप ट्रैवल करोगे जो जो अनविजिटेड है या फिर जो जो बैन नहीं है, खत्म कहानी। ऐसा इवेंट का भी कर सकते हो, दैट्स इट. यही काम को पूरा पूरा करना है। ये पार्ट अगर आपको समझ में नहीं आ पा रहा लास्ट में डीएसयू में कैसे क्या कर रहा हूँ, मैं अपने बेस्ट समझा दिया। अब इसको मैं आधे घंटे तक डीएसयू पूरा समझा नहीं सकता कैसे हो रहा है। ये दो वीडियो डीएसयू का है, एक वीडियो डीएसयू पूरा क्या कैसे है, दूसरा वीडियो एप्लीकेशंस डीएसयू का जो ट्री में आपको ग्राफ में यूज होता है और इसमें यूज होता है, वो सारा क्लैरिटी से समझाया था मैं। अब वो वीडियो को रेफर कर सकते हो। इसमें मैं कोड फटाफट दिखा देता हूँ, ऑलरेडी बहुत टाइम ले चुका हूँ आपका मैं, ठीक है। देखो जो मैं बोला वैसे ही क्या हूँ भाई, ये तो डीएसयू का है, छोड़ दो आप। सिंपल मैं बोला आंसर इनिशियली माइनस वन है, सी जीरो क्यू बना दिया, क्यू में हम लोग वो बी इंडेक्स पुश कर दिया कि ये, ये इंडेक्स भाई इनिशियली इधर वन है और उस इंडेक्स के कॉरस्पॉन्डिंग आंसर क्या होगा, जीरो। अब इसका आंसर जीरो है। और ऑड और इवन एरे बना दिए दो टू डीएसयू के लिए।
और असाइन कर दिया क्या, हर एक का पेरेंट खुद ही ऑड आई का वन का पेरेंट वन, थ्री का पेरेंट थ्री, फाइव का पेरेंट फाइव, सेवन का पेरेंट सेवन, इवन का भी टू का पेरेंट टू, फोर का पेरेंट फोर, ये आप कर दिया। अब बैन, तो अगर वो ऑड इंडेक्स बैन है, मतलब इंडेक्स फाइव बैन है, तो इंडेक्स फाइव का पेरेंट कौन हो जाएगा, सेवन। अगर फाइव पे मेरे पास मतलब भाई सेवन पे जाओ तो फाइव प्लस टू करो, और इवन बैन है तो इवन बॉय का प्लस टू पे जाओ, सिंपल, ठीक है। और इनिशियली इंडेक्स पी विजिट कर चुके तो पी का आप देखो, अगर पी ऑड है तो पी अपडेट करो या पी इवन है तो इधर अपडेट, क्योंकि इंडेक्स पी ऑलरेडी आप क्यू में डाल चुके हो ना, तो अगली बार आपको इंडेक्स पी पर वो विजिटेड हो चुका है बेसिकली, इसे अपडेट इधर ही कर दिया। अब तो नॉर्मल बी एफ एस किया मैं, ये लेवल हमेशा इंक्रीमेंट करना है, इनिशियल लेवल जीरो पर अभी लेवल वन का बी एफ एस चल रहा है, और मैं एलिमेंट को निकाला, उसका स्टार्ट और एंडिंग निकालिए, आपको बताया था कैसे निकालना है, आप देख के निकाल सकते हो। स्टार्ट कौन सा होगा, स्टार्ट मतलब मैं आगे वाले को स्टार्ट बोल रहा हूँ, थोड़ा कन्वेंशन मेरा दिक्कत है, माफ करना मेरे को इसके, मैं इसको स्टार्ट बोल रहा हूँ, ये एंडिंग बोल रहा हूँ, इसका नाम, इसका स्टार्ट नाम दिया हूँ, यानी बस। तो स्टार्ट निकाला, और स्टार्ट अगर एन के पार हो रहा है तो आपको अपडेट करना पड़ेगा, माइनस करके बताया था टू इंटू वो करके, और एंडिंग आपका अगर पीछे जा रहा है तो अपडेट करना पड़ेगा, सिंपल। और ऐसे निकालते हैं स्टार्ट और एंड। आपको क्या करना है भाई, अब आपको देखना है आप सारा ऑड इंडेक्स पे ट्रैवल कर रहे हो, इवन पे ट्रैवल कर रहे हो, आपको देखना पड़ेगा। अगर आप ऑड पे कर रहे हो तो इधर ये ऑड वाला कोड है, इवन पे कर रहे हो तो इवन वाला कोड है। कैसे जाना है कोड आपको बताया था मैं, तो एंड से मैं स्टार्ट उल्टा किया तो एंड से क्या वहां तक आप जाओगे, है ना, कैसे जाओगे, हर बार उसका उसका पेरेंट पे जाओगे, तो वही मैं किया हूँ। और जब भी जा रहा हूँ किसी भी उसका आंसर को अपडेट कर दे रहा हूँ, ये लेवल उसका ये है, उसको क्यू में पुश कर दे रहा हूँ, उसके पेरेंट को बढ़ा दे रहा हूँ। मतलब अगर मैं थ्री पे हूँ तो बोल दिया भाई थ्री का आंसर तो सी हो गया, थ्री को नेक्स्ट इंडेक्स रजिस्टर्ड मार्क कर दिया, क्यू में पुश कर दिया, और थ्री का पेरेंट को अपडेट कर दिया फाइव। अगर आपको थ्री पे मत आना, फाइव पे जाना बस। और ये आपका कोड है, तो ये मैं डीएससी में समझाते हैं कैसे लिखते हैं हम लोग, राइट। ये ऑड इवन का अलग अलग कोड दिया, खत्म, इतना ही मैं कोड है ओवरऑल। अगर आप देखोगे नीचे फिर एड एंड रिटर्न के आंसर, ऊपर मैं जो लिखा हूँ मैं ऑड इवन का बाद फाइंड सेट ऑड, दो टू डीएसयू है, एक ऑड के लिए अलग है, इवन के लिए अलग है, ये सब आप समझ सकते हो अगेन अगर आप वीडियो देखे हो तो मेरा। तो या ये वीडियो से मेरे को ये समझाना था, ये क्वेश्चन काफी टफ है actually, DSU is not an easy concept, but मैं इसको इजीली समझाया हूँ, आप जाके समझ सकते हो। बट अगर आप नए हो कोडिंग को तो you can skip this question, not required, ठीक है। अगर वीडियो अच्छा लगा आपको समझ में आ गया then do give us thumbs up, और गाइस शेयर कर दिया करो यार प्लीज। देखो इतना मेहनत करते हैं सब, आपको बता के दे देते हैं, पर इस चैनल को अगर आप फॉलो करोगे शेयर करोगे तो आपका फायदा होगा। ध्यान रखिए, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।